संग्ठन बन चुका है, हर गाओं में 21 मेंबरी कमेटियां बन चुकी हैं, सचिव न्यूक्त हो चुके हैं केजरिवाल जी पांच तारिक को रोतक में भी आ रहे हैं, उनकी जनसबा हो रही है और जिस जनसबा में यही माने की भाजपा की साजिश है, भाजपा लगातार आमादमी पार्टी को टारगेट कर रही है, जो मंत्री स्तिंदर जैन जी को जेल में डाल दिया, उसके बाद वर्ल्ड क्लास एजुकेशन सिस्टम देने वाले मनीश शिशोद्या जी को भी जेल में डाल दिया आम आदमी पार्टी की महिला प्रदेशा ध्यक्ष डॉक्टर रजनिश जी हमारे साथ हैं और आज यह पहुंची हैं गोहाना में जो कह सकते हैं के काजु फैक्टरी सबसे सस्ते ड्राइफ रूट के यहां पे और आप देख भी सकते हैं बहुत-बहुत स्वागत है मीड़ देखी आज मेरी एक सोनीपत में जैसे आम आदमी पार्टी का प्रोग्राम था तो मैं यहां से होते हुए तो हैपी भाई के अमंतरन पे इनकी फैक्टरी का यहां दौरा करने के लिए पहुंची जैसे अब फेस्टिवल सीजन भी आ रहा है तो यहां पे मैंने देखा है कि बहुत और प्रॉट्स भी है और ड्री फूट्स के इलावा जो फूट्स को भाई करके कोटीड तरीके से बड़े अच्छे तरीके से बनाएगा आप यहां पर देख सकते हैं बहुत सारी विराइटी तो मेरे सामने भी रखी है मुझे यहां करके सबसे अच्छी बात एक च अपने घर को भी संभालते हुए जो महिलाएं हैं वो सासत मतलब अपना रोजगार भी जुटा सके तो इसके लिए मैं इनको बहुत बहुत बढ़ाई देती हूँ और इनके ड्राइफूर्स की कॉलिटी का तो कहना ही क्या कि वो तो बहुत जबरदस्त कॉलिटी है मेरा मतलब खाते खाते वो कहते हैं ना कि पेट भर गया लेकिन मन नहीं भरा इतनी अच्छी बहुत वराइटी है इनके यहां और सबसे अच्छी बात मुझे लगी है जैसे मैं आम आदमे पाटे के महिला पर देशाद हैक्शी हूँ तो इन्होंने महिला सशक्ती करन के लिए बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं महिलाएं जो गरीब मजदूर महिलाएं हैं वो बाहर नहीं जा सकती लेकिन इनके यहां से यह काम लेके अपने घर पे बैठके अपने लिए पैसे अपने घर के लिए जुटा सकती हैं यह तो ठीक ड्राइशूट्स की बात अब करते थोड़ी महिने से संग्ठन निर्मान का करे कर रही है परदेशतर का जिलासतर का संग्ठन तो पहले बन चुका था परन्तु अभी रिसेंटली आप एमान के चलिए ग्राम स्थर का संग्ठन बन चुका है हर गाओं में 21 मेंबरी कमेटियां बन चुकी हैं सचिव न्यूक्त हो चुके पत्र भी दे रहे हैं जिससे कारे करताओं में और जुनको सचिव भी बनाये गया उनमें बड़ा उतसा है और उसी के लिए केजृवाल जी पांच तारीक को रोतक में भी आ रहे हैं उनके जन सबह हो रही है और जिस जन सबह में जो नव नियुक सभी सचिव हैं उनको वो पीछे सबसे पहले इन्होंने वर्ल्ड क्लास हैल्थ सिस्टेम देने वाले हमारे मंतरी स्टिंदर का जियन जी को जेल में डाल दिया इसके बाद और नाइजेरिया से इकटाबरा डेलिगेट आया हुआ है वो लोग भी दिल्ली के जो hospital और दिल्ली के जो school हैं देखना चाहते हैं तो इससे आप ये जान सकते हैं कि जिनों ने एक स्वास्थेक शेतर में और शिक्षाक शेतर में अच्छा model प्रस्तूत किया तो भाजपा सरकार को वो कहीं से भी ठीक नहीं लगा उनको अपनी राजनिती डूपती नजर आई तो इसलिए उन्होंने बिना किसी सबूत के हमारे दोनों मंतरियों को जेल में डाल दिया उसके बाद आप देखिए उन्होंने संजे संग जी जो राजे सबासांसद हैं उनको भी उनके उपर गंभीर आरोप लगाते हैं जेल में डाल दिया प्रन्तु इतने लंबे समय से वो आरोपों को सिद्ध नहीं कर पाए हैं और ना ही उनको बेल दी जा रही है तो इसी तरह अब उनका अगला टारगेट केजरिवाल जी है प्रन्तु हमें पूरा विश्वास है कि जब किसी भी तरह का घोटाला नहीं हुआ है किसी भी तरह का भरष्टाचार नहीं हुआ है वहाँ पे भी अच्छी शिक्षा और स्वास्ते से वाए दे रहे हैं लोगों को विजली और पानी मुफ्त भी दे रहे हैं अगर भरष्टाचार होता तो ये सब देना किसी भी तरह से मुम्किन नहीं था और हर्याना में हम लोग इतना टैक्स देते हैं उसके बावजूद भी आम जन्ता को एक थोड़े से पांच किलो गेहूं और थोड़े से राशन के इलावा कुछ भी नहीं दिया जाता तो और उसके बावजूद भी जो हर्याना सरकार है वो करजे के बोज के नीचे दबी ह हुई है तो फिर आप खुद देखे भ्रष्टाचार कहा है तो अब की बार 2024 में या 2029 में बिल्कुल 2024 में ही आम आदमी पार्टी मैं तो यह कहूंगी कि बिल्कुल 2024 में क्योंकि जन्ता का हर वर्ग इस समय पे तरस्त है चाहे वो किसान को देखे वैपारियों को देखिए और महिलाओं को देखिए सब इस ताइम पे जो भाजपा से परेशान है क्योंकि महंगाई अपने चरम स्तर पे है बेरोजगारी में तो हर्याना नंबर वन हो चुका है और किसी भी डिपार्टमेंट में जाए तो भ्रष्टाचार अपने पूरी सीमा से कहते हैं कि सीमा से तो जनता ये सब देख रही है जनता इस समय पे विकल्प ढून रही है और आम आदमी पार्टी से अच्छा इस समय जनता के पास कोई विकल्प नहीं है कुमा